Hello everyone, welcome to our channel. आज की वीडियो में गाइस हम टच करने जा रहे हैं निबंध लेखन को, जो कि आपका हिंदी का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है और जो कि आपका टेन नंबर्स कैरी करता है आपकी हिंदी सब्जेक्ट में। मुझे कई बच्चों ने रिक्वेस्ट किया था कि भैया निबंध लेखन पे वीडियो बनाइए, तो इस वाले वीडियो में मैं आपको हिंदी का निबंध लेखन बताने वाला हूँ। इसी के बाद में आपको अगर आप बोलते हैं तो इंग्लिश का भी, अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो इंग्लिश का भी निबंध लेखन और पत्र लेखन और जो जो टॉपिक्स आप बोल रहे हैं उस पर वीडियोज़ लेकर के आऊँगा। इस वाले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे निबंध लेखन के बारे में कि हमें निबंध को कैसे लिखना है और हमको कौन से ट्रिक्स को यूज़ करना चाहिए, किस तरह से हमको निबंध लिखना है, उसमें कौन कौन से पॉइंट और किन किन बातों का हमको ध्यान रखना चाहिए, ये सारी चीज़ों को मैं इस वीडियो में कवर करूँगा। अब तो वीडियो को आपको रिक्वेस्ट करता हूँ कि एंड तक ज़रूर देखें। सबसे पहली बात, अगर मुझसे कोई पूछे कि सबसे ईजी टॉपिक कोई होता है अपना लैंग्वेज में, अगर कोई मुझसे पूछे कि सबसे ईजी कोई टॉपिक है हिंदी और इंग्लिश में स्कोरिंग, तो वो मैं बताऊँगा कि वो है essay writing, निबंध लेखन। ये गाइस सबसे ईजी टॉपिक होता है। हर बच्चा, चाहे वो प्रिपरेशन करी हो या ना करी हो, उसे कुछ आता हो या ना आता हो, वो ऐसे बहुत ही आराम से लिख सकता है और आराम से जो आपका दस नंबर है इसको स्कोर कर सकता है। तो अभी हम वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं हमारे essay writing की। तो essay writing में सबसे पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, जो कि है सबसे पहले आपकी हैंड राइटिंग। ऐसे आप जानते हो बड़ा लिखना पड़ता है, तो essay writing में आपको हैंड राइटिंग पे खास करके ध्यान रखना है। आपको मैं अपने तरफ से सजेशंस दूंगा कि आपको essay writing में दूर दूर जो वर्ड्स है आपके, उसमें गैप जो है, कई लोग बहुत पास पास में लिखते हैं, तो दूर दूर लिखो। पहले ही आप अगर आप दूर दूर लिखोगे तो आपकी स्पेस अब भी ज़्यादा कवर होगी और जो आपका ऐसे वो नीट एंड क्लीन दिखेगा। और उसी के साथ आपका ज़्यादा स्पेस कवर होने के साथ आपके जल्दी पेज भरेंगे तो आपके एग्जामिनर को लगेगा कि इसने बहुत सारा लिखा है। तो आपको हैंड राइटिंग पर खासा ध्यान देना है। उसके बाद आती है नीटनेस। बिल्कुल कचरा नहीं करके आना है, गोदा गादी नहीं करके आना है, साफ अक्षरों में लिखना है, बार बार ऐसा काट पीट नहीं करना है। अगर कोई वर्ड गलत भी होता है तो बस ऐसा सिंपल सा डैश कर देना, इस तरह से उस पर गोद गोद के नहीं आना है, तो उससे क्या इंप्रेशन बिगड़ता है। फिर आती है तीसरी चीज़, वो है स्पीड। स्पीड मेंटेन करके रखना है, क्योंकि essay writing बड़ा टॉपिक रहता है और इसमें आपको ज़्यादा लिखना पड़ता है। स्लो लिखोगे तो हो सकता है कि आपका पेपर छूट जाए। उसके अलावा ये जो ट्रिक्स एंड स्किल्स, ये इसमें मैंने स्माइली वाला इमोजी क्यों लगाया, क्योंकि ये ऐसी चीज़ है जो कि आपकी essay writing को बम्प अप कर सकती है, आपका स्कोर जो है अच्छा बूस्ट कर सकती है। तो इस चीज़ को मैं वीडियो के एंड में बताऊँगा, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। अब हम बात करते हैं MP BOARD के ऐसे किस टाइप का आता है। तो आपको ऐसे का जो क्वेश्चन आता है निबंध लेखन का, उसमें दो क्वेश्चन आते हैं। पहला जिसमें कि आपको पूरा निबंध लिखना पड़ता है, ये सात नंबर के लिए आता है, और दूसरा जिसमें कि आपको रूपरेखा लिखना पड़ता है। रूपरेखा क्या होती है ये भी आपको बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। तीन नंबर के लिए रूपरेखा लिखने के लिए आती है और इस तरह से ये मिला के आपका दस नंबर कैरी करता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो टॉपिक्स है, ऐसे में गाइस कोई भी टॉपिक दे सकते हो। मोस्ट रिसेंट पे जो ट्रेंडिंग टॉपिक अभी जो चलता रहता है उस पर टॉपिक देते हैं आपको essay writing के लिए। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, इंटरनेट के उपयोग, राष्ट्रीय एकता, जीवन में खेल का महत्व, बेरोजगारी की समस्या, मेरे जीवन का लक्ष्य। तो ये पहले क्वेश्चंस में से आपको 200 टू 250 वर्ड्स के बीच में एक ऐसे लिखना पड़ता है। तो आपको इसमें सात नंबर के लिए लिखना है एक ऐसे पूरा का पूरा, और रूपरेखा में आपको क्या लिखना पड़ेगा वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो आपने देख लिया किस तरह का आपको ऐसे का क्वेश्चन आता है। अब हम बात करते हैं, ये आपके सामने जो मैं दिखा रहा हूँ ये है 2019 का जो टॉपर था MP BOARD का, उसकी जो मार्क्स सॉरी जो आंसर शीट है ये वो है। तो आप इसके आंसर शीट में अच्छे से देख सकते हो कि इसने कितने अच्छे से लिखा है। इन्होंने आपकी जिनने नहीं देखी होगी तो देख लो, MP BOARD की आंसर शीट जो है इस तरह की आती है। सीबीएसई से जो बच्चा होगा उसने चौड़ी वाली आंसर शीट में लिखा होगा, पर MP BOARD की इस तरह से आंसर शीट आती है। तो इनने देखो कितने अच्छे से प्रश्न क्रमांक 28 ऊपर लिखा है बीचों बीच में, यही इसी तरह से आपको भी लिखना है। फिर यहाँ पे निबंध, फिर उन्होंने जो टॉपिक चूज़ किया है जैसे स्वच्छ भारत अभियान, तो स्वच्छ भारत अभियान सबसे ट्रेंडिंग टॉपिक था उस टाइम का, तो उन्होंने ये वाला टॉपिक चूज़ किया, स्वच्छ भारत अभियान बीच में हेडिंग डाली है। ये आपको मैं दिखा रहा हूँ कि आपको किस तरह से लिखना चाहिए। फिर उसके बाद उन्होंने रूपरेखा लिखी है। फिर उसके बाद जैसे फर्स्ट पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट में देखो आपने उतने उसने कितना लिखा है, उसने एक पेज में दो पॉइंट को कवर कर लिया। आपको बताऊंगा मैं पॉइंट्स भी कैसे लिखते हैं, सारी चीज़ें बताऊंगा, बस आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे कॉपी दिखा रहा हूँ। तो फिर उनके बाद देख सकते हैं आप किस तरह से उन्होंने टॉपिक लिखे हैं। कहीं भी आपको अगर गोदागारी दिख रही होगी तो बताओ, कहीं भी काटा पीटी कुछ नहीं, कितने अच्छे से दूर दूर लिखा है ताकि और ऐसे जो है बड़ा बड़ा दिखे। पैराग्राफ चेंज किया है कहीं कहीं पे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को आपको भी ध्यान रखना है और आपको ट्रिक से भी बताने वाला हूँ कि जो आपको essay writing में यूज़ करना है। तो इस तरह से आपको ऐसे लिखना चाहिए अपना MP BOARD एग्जाम में। चाहो तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। अब हम बात करते हैं ऐसे हमको कैसे लिखना है। तो आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूँ। इन्होंने जो आपको टॉपर की कॉपी दिखाई, इन्होंने स्वच्छ भारत अभियान लिया था, क्योंकि उस टाइम जो स्वच्छ भारत अभियान था वो काफ़ी ट्रेंडिंग टॉपिक था। अभी आपके टाइम की मैं ट्रेंडिंग टॉपिक की बात करूँ तो वो है कोरोना वायरस। आपको हिंदी या इंग्लिश दोनों में कहीं ना कहीं पे कोरोना वायरस पे ऐसे ज़रूर आएगा, ये मेरी गारंटी है। तो कोरोना वायरस पे आपको मैं ऐसे बता देता हूँ, आपको बाकी सारे टॉपिक्स पे तो हर जगह पे ऐसे मिल जाएंगे, चाहे वो इंटरनेट हो, आपकी बुक्स हो, सब तरफ मिल जाएगी, जैसे गेम्स एंड स्पोर्ट्स वगैरह। पर कोरोना वायरस पे मैं आपको खुद बताऊंगा कि आपको क्या पॉइंट्स लिखना है और आपको क्या ऐसे लिख के आना है। तो कोरोना वायरस की हम बात करते हैं। तो यहाँ पे आपको सबसे पहला पॉइंट लिख के आना पड़ता है प्रस्तावना। तो प्रस्तावना क्या होता है? प्रस्तावना में जो आपने टॉपिक चूज़ किया है आपको उसके इंट्रोडक्शन लिखना पड़ता है। जैसे प्रस्तावना आया तो अभी बताऊँगा आपको कि क्या क्या लिखना है। फिर उसके बाद आता है कुछ पॉइंट्स, कुछ इन द सेंस कितने, कई लोग पूछते हो कि, कि कितने पॉइंट्स ऐसे में लिखना चाहिए, तो मैं सजेस्ट करूँगा पाँच से छः, पाँच से छः पॉइंट्स के बीच में आपको अपना ऐसे जो है वो ख़त्म करना है। पहला होगा आपका प्रस्तावना, उसके बाद आपकी जो बॉडी है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार पॉइंट होना चाहिए। फिर उसके बाद आखिरी आता है वो होता है उपसंहार। तो रिलेटेड पॉइंट्स में आपको क्या लिखना है, उस वाला जो टॉपिक है, जैसे कोरोना वायरस लिया तो उससे रिलेटेड हमको कुछ पॉइंट्स लिखना पड़ेगा। कौन कौन से पॉइंट है वो भी आपको पता होगा मैं अभी। और जो एंड में आता है उपसंहार, उपसंहार मतलब समरी, जो हमने लिखा उससे हमको क्या कंक्लूजन निकालना है वो, जैसे मोरल ऑफ द स्टोरी हम लिखते हैं उस तरह से आपका उपसंहार होता है। अभी हम कोरोना वायरस पे बात कर रहे थे, तो कोरोना वायरस पे ये जो आप पॉइंट देख रही है मैंने खुद ने बनाए हैं, आप चाहे तो अपने हिसाब से भी पॉइंट बना सकते हैं या आपको अदर कहीं से मिलते हैं तो आप वहाँ से देख सकते हैं। तो पहला आता है प्रस्तावना, आपने ले लिया एक टॉपिक, आपने यहाँ पे डाल दिया प्रश्न क्रमांक, आपकी जो आंसर शीट इस तरह से आएंगी, प्रश्न क्रमांक डाल दिया जो भी था, फिर यहाँ पे टॉपिक का नाम डाल दिया कोरोना वायरस, आपने चूज़ कर लिया, ऐसा मान लो पांच टॉपिक आए थे उसमें से आपने कोरोना वायरस को चूज़ कर लिया। फिर आता है आपको पहला पॉइंट क्या लिखना है, प्रस्तावना। इसी को बोलते हैं गाइस रूपरेखा। जो दूसरा नंबर का जो क्वेश्चन आता है आपको रूपरेखा लिखने के लिए, तो रूपरेखा में आपको पूरा ऐसे नहीं लिखना पड़ता, बस इतने ही पॉइंट लिखना पड़ता है। जैसे हमने कोरोना वायरस लिया तो प्रस्तावना, कोरोना वायरस कहाँ से आया, कोरोना वायरस से होने वाली परेशानियाँ, कोरोना वायरस से बचने का तरीका है, सरकार का योगदान और फिर उपसंहार, इसको बोलते हैं रूपरेखा।
अगर तीन नंबर के लिए रूपरेखा लिखना है तो उसमें से भी आपको कोई टॉपिक चूज़ करना है और उसकी रूपरेखा उतार के आ जाना है इसी तरह से। इतने में ही आपको तीन नंबर मिल जाएंगे। पर जो पहला वाला क्वेश्चन है उसमें आपको पूरा ऐसे लिखना पड़ेगा। अभी हम पहले वाले क्वेश्चन की बात कर रहे हैं। तो प्रस्तावना आया, तो प्रस्तावना में आपको पहले एक हेडिंग दे देना है, प्रस्तावना नंबर वन करके। फिर इसमें क्या लिखना है, प्रस्तावना में आपको लिखना है कोरोना वायरस के बारे में एक इंट्रोडक्शन। इसमें क्या लिखोगे आप कि सन 2020 में चीन के एक लेबोरेटरी से एक वायरस लीक हुआ था जिसका कि नाम कोरोना वायरस यानी कोविड नाइन्टीन रखा गया, जो कि आगे चल के काफ़ी विकराल रूप जिसने धारण कर लिया, जिसके कारण कि मानव जाति को काफ़ी समस्याओं का साम, वो सामना करना पड़ा और इससे काफ़ी जान हानि हुई है और काफ़ी लोगों की मौत हुई है। इस तरह का आपको थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन उसके बारे में बातें लिखना है। फिर दूसरा पॉइंट आपको लिखना है कोरोना वायरस कहाँ से आया। कोरोना वायरस कहाँ से आया, इसके आप ये जो ये पॉइंट है ये मैंने खुद बनाया, आप चाहो तो जो आपको पॉइंट अच्छे लगते हैं वो लिख सकते हो। कोरोना वायरस कहाँ से आया तो आपको लिखना है कि सन 2020 में चीन में एक लेबोरेटरी से ये वायरस लीक हुआ था। ये चीन में से आया हुआ वायरस है जो कि चीन में रहने वाले व्यक्ति जहाँ जहाँ दूसरे देशों में जाते गए तो उन्हीं के कारण ये वायरस दूसरे देशों में भी फैलता गया, जिसके के कारण काफ़ी लोगों की मृत्यु हुई और चाइना में भी काफ़ी लोगों की मौत हुई। और हमारे देश भारत में अभी भी इसका संक्रमण देखा जा सकता है, अभी भी ये शांत नहीं हुआ है, अभी भी इसका काफ़ी मौत हो रही है इससे। तो अब फिर तीसरा पॉइंट, तो इस तरह से आपको पॉइंट में कुछ लिखना है, जो आपने पॉइंट बनाया उससे रिलेटेड कुछ लिख के आना है, थोड़ा थोड़ा, ज़्यादा नहीं। फिर थर्ड पॉइंट आता है कोरोना वायरस से होने वाली परेशानियाँ। कोरोना वायरस से क्या क्या परेशानियाँ होती है, तो कोरोना वायरस से हमको काफ़ी परेशानियाँ होती है। अगर जिस इंसान को कोरोना वायरस हुआ तो उसके बहुत कम ही चांस होते हैं कि वो बच पाए। हमको कोरोना वायरस जैसे ही हुआ तो हमें सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, उसी के साथ साथ ये हमारे शरीर के भीतर जाके हमारे फेफड़ों को नुकसान पहुँचाता है और जो हमारा जो हमारा ब्रीदिंग सिस्टम है, ठीक है, श्वास लेने की जो प्रक्रिया है <clears throat> sorry, उसको नुकसान पहुंचाता है, जिसके के कारण हमारी मौत हो सकती है। ये काफ़ी खतरनाक चीज़ है। इसके कारण हमें कई परेशानियों का सामना करना पड़ा, जैसे कि लॉकडाउन लगा दिया गया था, जिसके के कारण कई लोग बेरोजगार हो गए, कईयों के अपने माता पिता को खो दिया, कईयों ने अपने भाई बहन को खो दिया। इस तरह की जो भी परेशानियाँ आपने देखी अभी लॉकडाउन के टाइम, उन सारी चीज़ों का आपको यहाँ पे प्रेजेंट करके आना है कि क्या क्या परेशानियाँ हुई थी कोविड नाइन्टीन के कारण। फिर चौथा पॉइंट, कोरोना वायरस से बचने के तरीके। कोरोना वायरस से बचने के कई तरीके होते हैं, कई कई तरीके हैं। हमें हमारे हाथों को लगातार सैनिटाइज़र से सैनिटाइज़ करना चाहिए, हमें आपसी दूरी बनाए रखना चाहिए, हमें बीच बीच में लोगों के काफ़ी पास नहीं जाना चाहिए। इस तरह की चीज़ें आपको लिख के आना पड़ेगा। हमें नियमित रूप से मास्क को पहनना चाहिए। आपने कॉल पर तो कई बार सुना होगा, दो गज दूरी, मास्क ज़रूरी, तो उस तरह की चीज़ें भी आपको इसमें लिख के आना है। जैसे आपने ये वाला पॉइंट लिखा कोरोना से बचने का तरीका, फिर इस पॉइंट के में आपने जो मैंने बताया वो सारी चीज़ें लिख दी, फिर उसके बाद ब्रैकेट में थोड़ा सा ऐसा डाल के लिख दो, दो गज दूरी, मास्क जरूरी, ऐसे बीच बीच में इसी को कहते हैं ट्रिक्स, इसी को छोटी छोटी ट्रिक्स बोलते हैं। यही आपका स्कोर। अगर आप ऐसा लिख के आओगे ना, एग्जामिनर पे एक अलग ही इंप्रेशन बनता है, काफ़ी अट्रैक्टिव दिखता है। बड़े बड़े इन्वर्टेड कॉमास में आपको लिखना है, दो गज दूरी, मास्क ज़रूरी, हाथ को धोना ज़रूरी है, इस तरह की चीज़ें, ठीक है। फिर उसके बाद आता है पाँचवा पॉइंट, सरकार का योगदान, तो सरकार का योगदान में आपको क्या लिखना है, सरकार के योगदान में कि जैसे जैसे कोरोना वायरस के हमारे देश में संक्रमित केस बढ़ने लगे तो हमारे सरकार ने हमारा पूरा योगदान दिया उससे हम लोगों को बचाने के लिए। हमारे जो भारत देश है यहाँ पे लॉकडाउन लगा दिया गया, हमें मास्क पहनना कंपलसरी कराया गया, सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखा गया, पुलिस वालों ने इसमें खास करके योगदान दिया, काफ़ी डंडे बरसाए, ऐसा मत लिख के आ जाना, पुलिस वालों ने भी काफ़ी योगदान दिया। हर तरह से हमें कोविड नाइन्टीन से बचने के लिए हमारे जो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने भी काफ़ी लोगों को मोटिवेट किया, सामने आके खुद भाषण दिया, मास्क का मास्क पहनना क्यों ज़रूरी है वो सारी चीज़ें बताई। सरकार ने जो बेरोज़गार लोग हैं उनको खाना दिया, गांव में जाके मदद की। इस तरह की सरकार ने भी जो, और सरकार के द्वारा अभी वैक्सीन लगाई जा रही है बुज़ुर्ग लोगों को, धीरे धीरे हम उम्मीद करते हैं कि कोरोना वायरस हमारे देश में, हम कोरोना वायरस से जीत पाएंगे, ऐसी हम उम्मीद करते हैं और हमें हमारी सरकार पे पूरी भरोसा है। इस तरह की लंबी लंबी बातें आपको फेंक के आना है। फिर उपसंहार में आपको क्या लिखना है, उपसंहार में यही लिखना है, अंततः कोरोना वायरस एक काफ़ी खतरनाक बीमारी है, हमें जितना हो सके हमें अपनी तरफ से उस पर ध्यान रखना है, हमें उससे बचना है, हमें मास्क पहनना चाहिए और जल्दी से जल्दी जैसे ही हमारा वैक्सीन लगाने का नंबर आता है तो प्लीज़ हमें जाके वहाँ वैक्सीन लगवाना चाहिए और अपने आप को इस वायरस से बचाना चाहिए। इस तरह से आपको पूरा निबंध लिखना पड़ता है। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा जो मैं बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। फिर आपको बताता हूँ इंपॉर्टेंट ट्रिक्स। तो जैसा मैंने बताया, आपने पहला पॉइंट लिखा, प्रस्तावना में तो कुछ नहीं लिखना है। फिर कोरोना वायरस कहाँ से आया, तो कोरोना वायरस आया, फिर वो पॉइंट लिख दिया। तो उसके नीचे आपको कोई स्लोगन वगैरह याद आता है, जैसे बोला दो गज दूरी मास्क जरूरी, जैसे उपसंहार हुआ, जैसे यहाँ आपका जो है ऐसे खत्म हो गया। फिर उसके नीचे आपको इन्वर्टेड कॉमर्स में लिखना है दो गज दूरी मास्क है ज़रूरी, थोड़ा बड़े बड़े अक्षरों में। तो इससे क्या होता है, काफ़ी अच्छा इंप्रेशन बनता है। तो इन सारी चीज़ों को इसको ही बोलते हैं ट्रिक्स। जो छोटी छोटी ट्रिक्स है इसको अच्छी तरीके से याद रखो और गोदागादी नहीं करना है, ये एक और ट्रिक हो गई। दूर दूर लिखना ये बहुत अच्छी ट्रिक है, जितना आप दूर लिखोगे उतना आपका ऐसे लंबा दिखेगा और साफ सुथरा दिखेगा। तो ये है कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिक्स जो मैं आपको बताना चाहता था। इसके अलावा गाइस अगर मेरा study material आपने नहीं लिया है तो आप ले सकते हैं। इसमें हिंदी के जितने भी आपके स्पेशल अपना जनरल हिंदी के लिए अवेलेबल है मेरे पास, हिंदी में जितने ऐसे आए हुए हैं दस सालों में सारे ऐसे हैं, वो भी उसके सॉल्यूशंस के साथ। तो आपको जो मैंने ऐसे समझाए हैं, आई होप आपको समझ में आया होगा essay writing आपको किस तरह से करना है। देखा ना आपने गाइस, कुछ कठिन था केस में, कितनी आसानी से हमने कोरोना वायरस पे पूरा ऐसे प्रिपेयर कर लिया यहाँ दस मिनट के अंदर अंदर। तो इसी तरह से कोई भी टॉपिक आए, जैसे प्रदूषण आ सकता है तो प्रदूषण में आप लिख सकते हैं प्रदूषण कितने प्रकार के होते हैं, हमें प्रदूषण से कैसे बचना चाहिए, प्रदूषण से होने वाली हानियाँ। कई बार आतंकवाद पे आता है तो आतंकवाद क्या है, किस मुल्क ने आतंकवाद को फैलाया है, कौन कौन से लोगों को आतंकवाद से हमको बचाना चाहिए, हमको युवाओं से युवाओं को कैसे अवेयर करना चाहिए आतंकवाद से, इस तरह के कोई भी पॉइंट, कोई भी टॉपिक आए, कुछ तो लिख ही सकते होगे आप। तो इसी तरह अपने माइंड को प्रेजेंट रख के उस टाइम पे स्पीड का ध्यान रखते हुए, हैंडराइटिंग का ध्यान रखते हुए आपको ऐसे बहुत अच्छी तरीके से लिख के आना है। आई होप आपको वीडियो, मेरे जो मोटिव था वीडियो का और essay writing के बारे में आप अच्छी तरह से समझ चुके होंगे। अगर मेरा study material मुझसे खरीदना चाहते हो तो यहाँ मुझसे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर देना। Thank you for watching the video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।